स्वागत है आपका School Raj Theory में। आज हम आरंभ करने जा रहे हैं कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान का इतिहास का छठा अध्याय, उपनिवेशवाद और शहर, एक शाही राजधानी की कहानी। इससे पहले हमने पांच अध्याय देख लिए हैं। अगर आप नहीं देखे हैं तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। हमेशा की तरह पहले अध्याय को समझेंगे और फिर प्रश्नोत्तर करेंगे। औपनिवेशिक शासन में शहरों का क्या हुआ? आप देख चुके हैं ब्रिटिश सत्ता की स्थापना के बाद गांवों का जीवन किस तरह बदल गया था। इसी समय शहरों में क्या हो रहा था, इसका जवाब इस बात पर निर्भर करता है कि हम किस तरह के कस्बे या शहर की चर्चा करते हैं। मदुरै जैसे मंदिरों के शहर का इतिहास, ढाका जैसे उत्पादन शहर या सूरत जैसे बंदरगाह या एक कई तरह के काम करने वाले कस्बों से बिल्कुल अलग मिलेगा। पश्चिमी विश्व के ज़्यादातर भागों में आधुनिक शहर औद्योगिकरण के साथ सामने आए थे। ब्रिटेन में लीड्स और मैनचेस्टर जैसे औद्योगिक शहर 19वीं और 20वीं शताब्दी में तेज़ी से फैले, क्योंकि बहुत सारे लोग नौकरी, मकान और अन्य सुविधाओं की उम्मीद में इन शहरों की तरफ आ रहे थे। लेकिन 19वीं सदी में भारतीय शहर पश्चिमी यूरोप के शहरों से तरह तेज़ी से नहीं फैले। ऐसा क्या हुआ, देखते हैं। ये मछलीपट्टनम का दृश्य है सोलह सौ बहत्तर का। मछलीपट्टनम सतारहवीं सदी में एक महत्वपूर्ण बंदरगाह था। अठारहवीं सदी के आखिर तक जब व्यापार बम्बई, मद्रास, कलकत्ता और नए ब्रिटिश बंदरगाहों पर केंद्रित होने लगा तो उसका महत्व घटता गया। ऊपर पैराग्राफ में हमने देखा कि जो भारतीय शहर थे वह ब्रिटिश की शहरों के मुकाबले इतनी ज़्यादा तरक्की क्यों नहीं कर पाए, ऐसा हम आगे पढ़ेंगे। अठारहवीं सदी के आखिर में कोलकाता, बम्बई, मद्रास का महत्व प्रेसिडेंसी शहरों के रूप में तेज़ी से बढ़ रहा था। यह शहर भारत में ब्रिटिश सत्ता का केंद्र बन गए थे। उसी समय बहुत सारे शहर कमज़ोर पड़ते जा रहे थे। खास चीज़ों के उत्पादन वाले बहुत सारे शहर इसलिए पिछड़ने लगे क्योंकि वहाँ जो चीज़ें बनती थी उनकी मांग घटती गई। जब व्यापार नए इलाकों में केंद्रित होने लगा तो पुराने व्यापारिक केंद्र और बंदरगाह पहली वाली स्थिति में नहीं रहे। इसी प्रकार जब अंग्रेजों ने स्थानीय राजाओं को हरा दिया और शासक शासन ने के नए केंद्र पैदा हुए तो क्षेत्रीय सत्ता के पुराने केंद्र भी ढह गए। इस प्रक्रिया का अक्सर विस्वरीकरण कहा जाता है। मछलीपट्टनम, सूरत और श्रीरंगपट्टनम जैसे शहरों की 19वीं सदी में काफ़ी ज़्यादा विस्वरीकरण हुआ। 20वीं सदी की शुरुआत में केवल 11% लोग शहरों में रहते थे।
इस पैराग्राफ में हमने देखा कि अट्ठारहवीं सदी में आखिर तक क्या कोलकाता, मुंबई और मद्रास का महत्व बढ़ता गया, क्योंकि वे प्रेसिडेंसी शहर थे। प्रेसिडेंसी शहर क्या होता है? शासन की सुविधा के लिहाज से औपनिवेशिक भारत को तीन प्रेसिडेंसी मद्रास, बंगाल और मुंबई में बांट दिया गया। यह तीनों प्रेसिडेंसी सूरत, मद्रास और कोलकाता में स्थित ईस्ट इंडिया कंपनी की फैक्ट्रियों को ध्यान में रखकर बनाई गई थी। तो इनमें क्या हुआ, ये शहर तेज़ी से बढ़ रहे थे और विकसित हो रहे थे, क्योंकि यहाँ ब्रिटिश सत्ता का केंद्र था। लेकिन जो पुराने शहर थे और पुराने जो बंदरगाह केंद्र थे, वहाँ की मांग घटती गई, क्योंकि इनके केंद्र शिफ्ट होते गए। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? विशहरीकरण। ऐतिहासिक शहर दिल्ली उन्नीसवीं शताब्दी या फिर उन्नीसवीं सदी में एक धूल भरा छोटा सा कस्बा बनकर रह गया था, परंतु 1912 में ब्रिटिश भारत की राजधानी बनने के बाद इसमें दोबारा जान आ गई। आइए दिल्ली की कहानी को देखकर समझें कि उपनिवेशिक शासन के दौरान यहाँ क्या चल रहा था। अब हम क्या करेंगे, दिल्ली के बारे में देखेंगे। जो चित्र दो है इसमें साफ नहीं दिखाई दे रहा है। ये अठारहवीं सदी में बम्बई का बंदरगाह है। जब ईस्ट इंडिया कंपनी पश्चिमी भारत में बम्बई को मुख्य बंदरगाह के रूप में इस्तेमाल करने लगी थी तो बम्बई शहर फैलने लगा था। शहरीकरण क्या होता है? ऐसी प्रक्रिया जिसमें अधिक से अधिक लोग शहरों और कस्बों में जाकर रहने लगते हैं। नई दिल्ली से पहले कितनी दिल्लियाँ थी? आप दिल्ली को आधुनिक भारत की राजधानी के रूप में देखते हैं। क्या आपको मालूम है कि यह शहर एक हज़ार साल से भी ज़्यादा समय तक राजधानी रह चुका है? इस दौरान इसमें छोटे-छोटे अंतराल भी आते रहे हैं। यमुना नदी के बाएं किनारे पर लगभग साठ वर्ग मील के छोटे से क्षेत्रफल में कम से कम चौदह राजधानियां अलग-अलग बसाई थी। आधुनिक नगर राज्य दिल्ली में घूमने पर इन सारी राजधानियों के अवशेष दिखाई दे सकते हैं। इनमें बारहवीं से तेरहवीं शताब्दी सत्रहवीं शताब्दी के बीच बसाए गए राजधानी शहर सबसे महत्वपूर्ण थे। इन सारी राजधानियों में सबसे शानदार था राजधानी शाहजहां ने बसाई थी, इसका नाम था शाहजहानाबाद, जिसकी स्थापना सोलह सौ उनचालीस में शुरू हुई थी। इसके भीतर एक किला, महल और बगल में सटा शहर था। लाल पत्थर से बने लाल किले में महल परिसर बनाया गया था। इसके पश्चिम में चौदह दरवाजों वाला पुराना शहर था। चांदनी चौक, फैज बाजार की मुख्य सड़कें इतनी चौड़ी थी कि वहां से शाही यात्राएं आसानी से निकल सकती थी। चांदनी चौक के बीचों बीच नहर थी। घने मोहल्ले और दर्जनों बाजारों से घिरी जामा मस्जिद भारत की सबसे विशाल और भव्य मस्जिदों में से एक है।
उस समय पूरे शहर में इस मस्जिद से ऊंचा कोई स्थान नहीं था। जो हम इस दृश्य में देख रहे हैं ये साफ नहीं दिख रहा है। उन्नीसवीं सदी के मध्य शाहजहानाबाद की एक तस्वीर है, द इलिस्ट्रेट लंदन न्यूज़ में 16 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में छपी थी। आप बाईं ओर किला देख रहे हैं, शहर को घेरने वाली दीवारों को ध्यान से देख सकते हैं। बीचों बीच चांदनी चौक और मुख्य रास्ता दिखाई दे रहा है। दाहिनी ओर यमुना नदी लाल किले से सटकर बह रही है। अब इसका रास्ता कुछ बदल गया है, जहाँ नाव किनारे की तरफ बढ़ रही हैं उसे अब दरियागंज कहा जाता है। पैराग्राफ में हमने क्या देखा कि नई दिल्ली कैसे आधुनिक बनी। इसमें पहले छोटे-छोटे बहुत सारी राजधानी राजधानियाँ थी, जबकि सबसे मेन राजधानी कौन सी थी जो कि शाहजहाँ ने बसाई थी, शाहजहानाबाद, जिसकी स्थापना सोलह सौ उनचालीस में हुई थी। ये एक परिसर में घिरी हुई थी, चारों तरफ इसकी बाउंड्री थी और इसमें चौदह दरवाजों वाला पुराना शहर था और बीच में एक लाल किला और इससे सटा एक बाजार। शाहजहाँ के समय दिल्ली सूफी संस्कृति का एक अहम केंद्र हुआ करती थी। यहाँ कई दरगाह, खानकाह, ईदगाह थे। बड़े बड़े चौराहे, टेढ़ी मेढ़ी गलियाँ, खामोश कुलदेसेक और जलधाराओं पर दिल्ली वालों का नाच था। शायद इसलिए मीर तकी मीर ने कहा था, दिल्ली की सड़कें महज सड़कें नहीं हैं, वह तो किसी चित्रकार की एल्बम के पन्ने हैं। लेकिन यह आदर्श शहर नहीं था। इसमें ऐशो आराम भी सिर्फ कुछ लोगों के हिस्से में आता था। अमीर और गरीब के बीच में फासला बहुत गहरा था। हवेलियों के बीच गरीबों की असंख्य कच्चे मकान थे। शायरी और नृत्य संगीत की रंग बिरंगी दुनिया आमतौर पर सिर्फ मर्दों के मनोरंजन का साधन थी। त्योहारों त्योहारों और जलसे जुलसों में जब तक टकराव भी फूट पड़ते थे सो अलग। शाहजहाँ की जो दिल्ली थी वह सूफी संस्कृति की एक अहम केंद्र थी, जहाँ पर क्या था, दरगाह थी, खानदा थे और ईदगाह भी थे, बड़े बड़े चौराहे और टेढ़ी मेढ़ी गलियाँ। दरगाह क्या होती है, सूफी संत का मकबरा। खानकाह क्या होता है, यात्रियों के लिए विश्राम घर, ऐसा स्थान जहाँ लोग आध्यात्मिक मामलों पर चर्चा करते हैं, संतों का आशीर्वाद लेते हैं या नृत्य और संगीत कार्यक्रम का आनंद लेते हैं। ईदगाह मुसलमानों का खुला प्रार्थना स्थल जहाँ सार्वजनिक प्रार्थना और त्यौहार होते थे। कूल दे से एक ऐसा रास्ता जो एक जगह जाकर बंद हो जाता था।
दिल्ली क्या थी? सिर्फ जो अमीर लोगों थे वो वहीं वहाँ पर अच्छे से रह पा रहे थे और गरीबी और अमीरी के बीच में वहाँ फासला बहुत ज़्यादा था। चित्र चार में हम दिल्ली स्थित जामा मस्जिद के पूर्व दरवाजे टॉमस डैनियल ने चित्र बनाया था सत्रह सौ पचानवे में। मीनारों पूरे गुंबदों वाला यह भारत की पहली मस्जिद थी। चित्र पाँच में दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया की दरगाह दिखाई दे रही है। स्रोत एक देखते हैं, दिल्ली जो एक शहर था आलम में इंतकाम। सत्रह सौ उनचालीस तक दिल्ली नादिर शाह के हाथों में तबाही और लूट खसोट का सामना कर चुकी थी। शहर के पतन पर दुख भरे लहजे में अठारहवीं सदी के उर्दू शायर मीर माकी मीर कहते हैं, दिल्ली जो एक शहर था आलम इंतकाम, हम रहने वाली हैं उसी उजड़े दायरे के। मैं उसी उजड़ी हुई दिल्ली का रहने वाला हूँ जब ज़माने में दिल्ली दुनिया का सबसे भव्य शहर था। नई दिल्ली का निर्माण देखते हैं। 1803 में अंग्रेजों ने मराठों को हराकर दिल्ली पर नियंत्रण हासिल कर लिया था। क्योंकि ब्रिटिश भारत की राजधानी कलकत्ता थी, इसलिए मुगल बादशाह को लाल किले के महल में रहने की छूट मिली हुई थी। आज हमारे सामने जो आधुनिक नगर दिखाई दे रहा है वह 1911 में तब बनना शुरू हुआ जब दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी बनी। नई दिल्ली का निर्माण कैसे हुआ वह हम देखते हैं। एक अतीत का ध्वंस। अठारह सत्तावन से पहले दिल्ली की हालत दूसरे उपनिवेशिक शहर से काफ़ी अलग थे। मद्रास, बम्बई, कलकत्ता में भारतीय और अंग्रेजों की बस्तियां अलग होती थी। भारतीय लोग काले इलाकों में, अंग्रेज लोग सुसज्जित गोरे इलाकों में रहते थे। दिल्ली में ऐसा नहीं था। खास तौर पर उन्नीसवीं सदी में पूर्वार्ध में दिल्ली के अंग्रेजों अंग्रेज भी पुराने शहर के भीतर अमीर हिंदुस्तानियों के साथ ही रहा करते थे। वह भी उर्दू, फारसी संस्कृति और शायरी का मजा लेते थे, स्थानीय त्योहारों में हिस्सेदारी करते थे। अट्ठारह चौबीस में दिल्ली कॉलेज की स्थापना हुई, जिसकी शुरुआत अठारहवीं सदी में मदरसे के रूप में हुई थी। इस संस्थान ने विज्ञान और मानव शास्त्र के क्षेत्र में एक नए युग का सूत्रपात कर दिया। यहाँ मुख्य रूप से उर्दू भाषा में काम होता था। बहुत सारे लोग अठारह सौ तीस से अठारह सौ सत्तावन तक की अवधि में दिल्ली का पुनर्जागरण काल बताते हैं। एक अतीत का ध्वंस में हमने क्या देखा कि अठारह सत्तावन में दिल्ली की हालत कुछ अलग थे। बाकी शहरों में क्या होता था, काले इलाकों में भारतीय लोग रहते थे, गोरे इलाकों में अंग्रेजी लोग। लेकिन पुराना शहर जो था ये, इसमें दिल्ली में ऐसा अलग था। यहाँ पे क्या होते थे, यहाँ पे अंग्रेज पुराने शहर में रहते थे, जो भारतीय अमीर भारतीय थे उनके साथ, और उनके त्योहारों में भी हिस्सा लेते थे। 1824 में दिल्ली कॉलेज की स्थापना हुई थी, जो पहले मदरसा था। दिल्ली का पुनर्जागरण काल लोग क्या बताते हैं, अठारह तीस से अठारह सत्तावन। गुलफरोशन, गुलफरोशान फूलों का त्यौहार को कहते हैं गुलफरोशान। पुनर्जागरण इसका शाब्दिक अर्थ होता है कला और ज्ञान का पुनर्जन्म। अठारह सत्तावन के बाद यह सब कुछ बदल गया। उस साल हुए विद्रोह के दौरान विद्रोहियों ने बहादुर शाह जफर को विद्रोह का नेतृत्व संभालने के लिए मजबूर कर दिया था और चार महीने तक दिल्ली विद्रोहियों को नियंत्रण में रही थी। जब अंग्रेजों ने शहर पर दोबारा नियंत्रण हासिल किया तो वह बदले और लूटपाट की मुहिम पर निकल पड़े। प्रसिद्ध शायर गालिब उदास मन ने इन घटनाओं को देख रहे थे। अठारह सत्तावन में दिल्ली की तबाही को उन्होंने इन शब्दों में व्यक्त किया, जब गुस्साए शेर अंग्रेज शहर में दाखिल हुए तो उन्हें बेसहाराओं को मारा, घरों को जला डाला। न जाने कितने औरत मर्द आम और खास तीन दरवाजों से दिल्ली से भाग खड़े हुए। उन्होंने छोटे छोटे समुदाय और शहर के बाहर मकबरों में पनाह ली। अगली बगावत को रोकने के लिए अंग्रेजों ने बहादुर शाह जफर को देश से निकाल दिया और अंग्रेजों ने उन्हें बर्मा म्यांमार में भेज दिया। उनका दरबार बंद कर दिया और कई महल गिरा दिए, बागों को बंद कर दिया और उनकी जगह अपने सैनिकों के लिए बैरक बना दिए। इसमें हमने क्या देखा, अठारह सत्तावन में जो विद्रोह हुआ था उसके बाद दिल्ली के दिल्ली में विद्रोहियों का नियंत्रण हो गया था, क्योंकि उन्होंने बहादुर शाह जफर को मना लिया था विद्रोह का नियंत्रण या फिर नेतृत्व करने के लिए। जब अंग्रेजों के पास दोबारा सत्ता आई, उन्होंने वहाँ पर लूटपाट और कत्लेआम मचा दिया और बहादुर शाह जफर को बर्मा भेज दिया जेल में। अंग्रेज दिल्ली के मुगल अतीत को पूरी तरह भुला देना चाहते थे। किले के इर्द गिर्द का सारा इलाका साफ कर दिया गया। वहाँ के बाग, मैदान और मस्जिदें नष्ट कर दी गईं। अंग्रेज आसपास के इलाकों को सुरक्षित रखना चाहते थे। खास तौर पर मस्जिदों को या तो नष्ट कर दिया गया या अन्य कामों के लिए इस्तेमाल करने लगे। मिसाल के तौर पर जीनत अल मस्जिद जो एक बेकरी में तब्दील कर दी गई। जामा मस्जिद में पाँच साल तक किसी को नमाज करने की इजाज़त नहीं मिली। शहर के एक तिहाई हिस्से को ढहा दिया गया। नहरों को पटाकर समतल कर दिया गया। रेलवे की स्थापना करने और शहर के चार दीवारी के बाहर फैलाने के लिए अठारह सत्तर तक के दशक में शाहजहानाबाद के पश्चिमी दीवार को तोड़ दिया गया। अब अंग्रेज उत्तर की तरफ विकसित हुए और विशाल सिविल लाइंस के इलाके में रहने लगे।
अब वे पुराने शहर में भारतीयों के साथ नहीं रहते थे। दिल्ली कॉलेज को एक स्कूल बना दिया गया और 1877 में उसे बंद कर दिया गया। इसमें हमने क्या देखा कि जो अंग्रेज़ थे वे दिल्ली के मुगल जो बादशाह थी उसको पूरा नष्ट कर देना चाहते थे। उन्होंने किले के इर्द गिर्द इलाके को साफ किया और कई मस्जिदें गिरा दी और उन्होंने जन्नत एल मस्जिद को बेकरी के रूप में तब्दील किया और जामा मस्जिद में पाँच साल तक के लिए नमाज पर रोक लगा दी। नहरों को पटाकर सपाट कर दिया और रेलवे की स्थापना की और उन्हें चार दीवारी को फोड़कर सिविल लाइंस को विकसित किया और वहीं रहने लगे और दिल्ली कॉलेज को स्कूल में तब्दील किया जो कि अठारह सौ सतहत्तर में बंद कर दिया गया। चित्र आठ में आसपास की इमारतें गिरा देने के बाद जामा मस्जिद का नज़ारा आप देख रहे हैं। एक नई राजधानी की योजना। अंग्रेजों को दिल्ली के सांकेतिक महत्व का अच्छी तरह पता था, लिहाजा अठारह सत्तावन की बगावत के बाद उन्होंने यहाँ बहुत सारे शानदार आयोजन किए। अठारह सौ सत्तर में वाइसरॉय लिटन ने रानी विक्टोरिया को भारत की मालिका घोषित करने के लिए दरबार का आयोजन किया। वैसे तो ब्रिटिश भारत की राजधानी अभी भी कलकत्ता थी, लेकिन इस विशाल दरबार का आयोजन दिल्ली में किया गया। इसकी क्या वजह रही होगी, देखेंगे। विद्रोह के दौरान अंग्रेजों ने समझ लिया था कि लोगों की नज़र मुगल बादशाह के महत्व अभी भी बना हुआ है और वह उसे अपना मुखिया मानते हैं। लिहाजा ब्रिटिश सत्ता का मुगल बादशाह और अठारह सत्तावन के बागियों के मुख्य केंद्र में पूरी तरह तड़क भड़क के साथ प्रदर्शन किया गया। 1911 में जब जॉर्ज पंचम को इंग्लैंड का राजा बनाया गया तो इस मौके पर दिल्ली में एक और दरबार का आयोजन हुआ। कलकत्ता के बजाय दिल्ली को भारत की राजधानी बनाने के फैसले का भी इसी दरबार में ऐलान किया गया और तत्कालीन शहर के दक्षिण में रायसीना पहाड़ी पर 10 वर्ग मील के इलाके में नई दिल्ली का निर्माण किया गया। एडवर्ड लट्यंस और हर्बर्ट बेकर के नाम से दो वास्तुकार को दिल्ली और उसकी इमारतों का डिज़ाइन करने का जिम्मा सौंपा गया। दिल्ली स्थित सरकारी परिसर में दो मील का चौड़ा रास्ता वाइस रॉय का महल, जो वर्तमान में राष्ट्रपति भवन है, तक जाने वाले किंग्सवे, जो वर्तमान में राजपथ है, और उसके दोनों तरफ सचिवालय की इमारतें बनाई गई। इन सरकारी इमारतों की बनावट में भारत के शाही इतिहास के अलग अलग दौर की झलक दिखाई देती है। फिर भी इसका रूप मोटे तौर पर क्लासिकी यूनान, जो पाँचवीं सदी ईसा पूर्व में दिखाई देता था, वैसा था। उदाहरण के लिए वाइसरॉय पैलेस का केंद्र गुंबद सांची के बने बौद्ध स्तूप की बनावट पर आधारित था। लाल भुरभुरे पत्थर और नक्काशीदार जालियों की प्रेरणा मुगल वास्तुशिल्प से ली थी, लेकिन नई इमारतों में ब्रिटिश प्रभुत्व की झलक भी जरूरी थी। इसलिए वास्तुकारों ने इस बात का ख्याल रखा कि वाइसरॉय का महल शाहजहां की जामा मस्जिद से भी ऊंचा हो।
नई राजधानी की योजना में क्या हुआ कि अठारह सत्तावन में वाइसराय लिटन ने रानी विक्टोरिया को मालिका घोषित कर दिया। उस वक्त भी कोलकाता ही राजधानी थी, लेकिन बाद में 1911 में एक और दरबार का आयोजन किया गया जिसमें दिल्ली को एक आधारिक और राजधानी बनाने का फैसला लिया। फिर तत्कालीन शहर में शहर को विकसित करने के लिए जो दो वास्तुकार थे, एडवर्ड लटन्स और हर्बर्ट बेकर को जिम्मा सौंपा गया और रायसीना पहाड़ी के दस मील दस वर्ग मील के इलाके में नई दिल्ली का निर्माण शुरू हुआ। उन्होंने इस बात का ध्यान रखा कि उसमें हर तरह का डिज़ाइन शामिल किया जाए, जैसे कि केंद्रीय गुंबद जो था वह सांची के बौद्ध स्तूप की बनावट पर आधारित था। नक्काशीदार जो जालियाँ थी वह मुगल वास्तुकला से ली गई थी, लेकिन उन्होंने ये भी ध्यान रखा कि ब्रिटिश प्रभुत्व का झलक भी इसमें शामिल हो। और वास्तुकारों ने यह भी ख्याल रखा कि वाइसरॉय का महल शाहजहां जामा की जामा मस्जिद से भी ऊंचा हो। नई दिल्ली के निर्माण में लगभग 20 साल लगे। इरादा एक ऐसा शहर बनाने का था जो शाहजहानाबाद के मुकाबले बिल्कुल अलग हो। इसमें भीड़ भरे मोहल्ले और सकरी गलियों के लिए कोई जगह नहीं थी। नई दिल्ली में चौड़ी सड़कें, सीधी सड़कें और विशाल परिसर के बीच बड़ी बड़ी इमारतों की कल्पना की गई। पुरानी दिल्ली में अफरा तफरी दिखाई देती थी। नया शहर स्वच्छ और स्वस्थ दिखाई देता था। अंग्रेजों को भीड़ भरे इलाके गंदे और स्वास्थ्य के हानिकारक बीमारियों का स्रोत दिखाई देते थे। इसलिए नई दिल्ली में बेहतर जल आपूर्ति, गंदगी के निकास और नालियों की पूरी व्यवस्था तैयार की गई। उसे ज़्यादा हरा भरा बनाया गया। वहाँ पेड़ और बड़े बड़े पार्क बनाए गए ताकि लगातार ताज़ी हवा और ऑक्सीजन मिलती रहे। नई दिल्ली के निर्माण में बीस साल लगे। उनका एक ही इरादा था, शाहजहानाबाद के मुकाबले इसको अलग रखना। भीड़ भरे मोहल्ले और सकड़ी गलियों का यहाँ पे कोई जगह नहीं थी। उन्होंने वहाँ पर दिल्ली में, नई दिल्ली में चौड़ी सड़कें, सीधी सड़कें और विशाल परिसर बनाए और बड़े बड़े चौड़े पार्क बनाए ताकि उन्हें लगातार ताज़ी हवा और ऑक्सीजन मिलती रहे। आगे देखते हैं, ये नई दिल्ली की कल्पना का स्रोत तीन है। दिल्ली के राजधानी के रूप में चुनने का वाइसरॉय हार्डिंग के वजह बताई थी। यह बदलाव भारत के लोगों की कल्पना के अनुरूप होगा और सभी लोग भारत में ब्रिटिश शासन को बनाए रखने के लिए अदम्य संकल्प के रूप में इसे सहारा करेंगे।
विभाजन के समय जीवन। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन से नई सीमा के दोनों तरफ आबादी बड़ी तादाद में विस्थापित हुई, मतलब कि बड़ी तादाद में दोनों जगह रहने लगी। इसका नतीजा ये हुआ कि दिल्ली की आबादी बढ़ गई, रोजगार बदल गए, शहर की सांस्कृतिक बिल्कुल भिन्न हो गई। जो शहर की संस्कृति थी वह बिल्कुल भिन्न हो गई। स्वतंत्रता और विभाजन के कुछ ही दिनों बाद भीषण दंगे शुरू हो गए। दिल्ली में हजारों लोग मारे गए, उनके घर बार लूट कर जला दिए गए। दिल्ली से पाकिस्तान जाने वाले मुसलमानों की कई जगह पाकिस्तान से आए सिख और हिंदू शरणार्थियों ने ले ली। शाहजहानाबाद में लावारिस मकानों पर कब्जों के लिए शरणार्थियों के झुंड घूमने लगे। कई बार उन्होंने मुसलमानों को भगा जाने और उनकी संपत्ति बेचने के लिए मजबूर किया। दिल्ली के दो तिहाई मुसलमान पलायन कर गए थे, जिससे लगभग चौवालीस हजार मकान खाली हो गए। बहुत सारे मुसलमान पाकिस्तान जाने के इंतज़ार में काम चलाऊ शिविरों में रहने लगे। उस समय दिल्ली शरणार्थियों का शहर बन गई थी। दिल्ली की आबादी लगभग पाँच लाख की वृद्धि हो गई थी, जबकि उन्नीस सौ इक्यावन में यहाँ की आबादी आठ लाख से कुछ ही ज़्यादा थी। ज़्यादातर लोग पंजाब से आए थे। वह शिविरों, स्कूलों और फौजी बैरकों और बाग बगीचों में आकर रहने लगे। उनमें से कुछ को खाली पड़े मकानों पर कब्जे का मौका मिल गया। बहुत सारे लोग शरणार्थी बस्तियों में रहने लगे। लाजपत नगर और तिलक नगर जैसी बस्तियां इसी समय बसी थी। दिल्ली में आने वालों की ज़रूरतों को पूरा कर पाने के लिए दुकानों और स्टॉल खोले गए और कई नए स्कूल और कॉलेज भी खोले गए। जो लोग यहाँ से गए थे उनकी जगह शरणार्थियों की निपुणता और काम धंधे बिल्कुल अलग थे। पाकिस्तान जाने वाले बहुत सारे मुसलमान कारीगर, छोटे मोटे व्यापारी और मजदूर थे। दिल्ली आए नए लोग ग्रामीण भूस्वामी, वकील, शिक्षक, व्यापारी और छोटे दुकानदार थे। विभाजन ने उनकी ज़िंदगी और उनके व्यवसाय बदल दिए थे। फेरी वाले, पटरी वाले, बढ़ई और लुहारों के तौर पर उन्होंने नए रोजगार अपनाए। इनमें से बहुत सारे नए व्यवसायों में काफ़ी सफल भी रहे। पंजाब से आई विशाल टोलियों ने दिल्ली का सामाजिक परिवेश पूरी तरह बदल दिया। भोजन, पहनावे और कला के हर क्षेत्र में मुख्य रूप से उर्दू पर आधारित शहरी संस्कृति नई रुचियों और संवेदनशीलता के नीचे दब गई। इस पैराग्राफ में हमने क्या देखा, विभाजन के बाद कैसा समय रहा। विभाजन के बाद जो उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन हुआ था, उसके बाद जो मुस्लिम और हिंदू थे विभाजित हुए। पाकिस्तान से हिंदू आए और हिंदुस्तान से पाकि, मुस्लिम पाकिस्तान गए। उसकी वजह से दिल्ली में दंगे हुए, कई सारे मुसलमान मारे गए और उनके घर बार लूट लिए गए। उनकी जगह पर जो पलायन शरणार्थी आए थे उन्होंने ले ली और कई खाली पड़े मैदानों, बाग बगीचों और फौजी बैराकों में रहने लगे। उनके धंधे भी अलग अलग थे। वह पाकिस्तान में अलग धंधा करते थे और यहाँ पे आकर उन्हें अलग धंधा करना पड़ा और काफ़ी सफल भी रहे और उनकी सामाजिक परिस्थिति और संस्कृति बिल्कुल बदल गई। पुराने शहर के भीतर इस बीच पुराने शहर यानी शाहजहानाबाद का क्या हुआ? अतीत में मुगलों के ज़माने में प्रसिद्ध नहरों से घरों में न केवल पानी का ताज़ा पानी आता था, बल्कि दूसरी घरेलू ज़रूरतों के लिए भी पानी मिल जाता था। उन्नीसवीं सदी के जल आपूर्ति और निकासी की इस बेहतरीन व्यवस्था का नज़रअंदाज किया जाना लगा। कुएं बावड़ी की व्यवस्था अस्त व्यस्त हो गई। घरेलू कचरे की निकासी करने के लिए धाराएं भी क्षतिग्रस्त की गई। यह एक ऐसा समय था जब शहर की आबादी लगातार बढ़ रही थी। टूटी फूटी नहरें इस तेज़ी से बढ़ी कि आबादी की ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पाई। उन्नीसवीं सदी के आखिर में शाहजनी शाहजहानी नलियों नालियों को बंद कर दिया गया और खुली नालियों की नई व्यवस्था विकसित की गई। जल्दी ये प्रणाली भी बोझ से चरमराने लगी। बहुत सारे अमीर लोग को सड़क के किनारे बहती नलियाँ, नालियों और उफनते खुले नालों की बदबू से परेशान थे। दिल्ली म्युनिसिपल कमेटी एक अच्छी निकासी व्यवस्था पर पैसा खर्च करने को तैयार नहीं थी। तथापि उसी समय नई दिल्ली के इलाकों में निकासी व्यवस्था पर लाखों रुपए खर्च किए गए। जो पुरानी दिल्ली का क्या हुआ? वहाँ पर जो नहरों की व्यवस्था की गई थी वह क्षतिग्रस्त हो गई और जो म्युनिसिपल कमेटी थी दिल्ली की वह उस पर पैसा खर्च करने को तैयार नहीं थी, जबकि नई दिल्ली में वह पैसा खर्च करने को तैयार थी। हवेलियों का पतन। सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दियों में मुगल कुलीन वर्ग भव्य हवेलियों में रहता था। उन्नीसवीं सदी के मध्य का नक्शा देखने पर ऐसी कम से कम सौ हवेलियाँ दिखाई देगी। ये चार दीवारी से घिरे दालन और झरनों वाली भव्य इमारतें थी। एक हवेली में बहुत सारे परिवार रहते थे। खूबसूरत फाटक से भीतर जाने पर हवेली के अंदर आप एक खुले अहाते में पहुँच जाते थे। इसके चारों ओर तरफ मेहमानों और कारोबारियों के लिए सार्वजनिक कमरे बने होते थे, जिनका सिर्फ पुरुष ही इस्तेमाल करते थे। भीतरी दालन और कमरे परिवार की औरतों के लिए होते थे। हवेली के कमरों में कई कामों के लिए इस्तेमाल होता था। उनमें फर्नीचर बहुत कम होता था। यहाँ तक कि उन्नीसवीं सदी के मध्य तक कमर अल दीन खान की हवेली में कई इमारत थी। उनमें गाड़ी वानों, तंबू लगाने वालों, मसालची, खातेदारों, क्लर्कों, घरेलू नौकरों के रहने का इंतजाम था।
बहुत सारे मुगल अमीर ब्रिटिश शासक के इस समय इन विशालकाय इमारतों को संभालने की हालत में नहीं थे। फलस्वरूप हवेलियाँ बंटने लगी, उनके हिस्सों को बेचे जाने लगा। हवेलियों के जो हिस्से सड़क पर खुलते थे वहाँ दुकानें और गोदाम बन गए। कुछ हवेलियाँ नए उभरते व्यवसायी वर्ग के लिए नियंत्रण में चली गई। बहुत सारी उपयोगी न होने के कारण बेकार हो गई। औपनिवेशिक बंगले इन हवेलियों से बिल्कुल अलग थे। यह बंगले एकल परिवार के लिए बनाए गए थे, इसलिए उनमें एक मंजिलों की ढालवा छत वाली इमारत होती थी। यह बंगले आमतौर पर एक या दो एकड़ के खुले स्थान में बने होते थे। इनमें रहने, खाने और सोने का कमरा अलग अलग होता था। अगले हिस्से में एक लंबा बरामदा होता था। कई बंगलों में तीन तरफ बरामदे बनाए जाते थे। रसोई घर, अस्तबल और नौकरों के क्वार्टर मुख्य मकान से अलग बनाए जाते थे। घर की देखभाल के दर्जन नौकर होते थे। परिवार की औरतें अक्सर दर्जियां और अन्य कारीगरों पर नज़र रखने के लिए बरामदे में बैठी रहती थी। अमीर क्या होते हैं? कुलीन और कुलीन व्यक्ति होते हैं। नगर पालिका योजना बनाती है। 1931 की जनगणना से पता लगा कि पुराने शहर के इलाके में भयानक भीड़ है। यहाँ प्रति एकड़ नब्बे लोग रहते थे, जबकि नई दिल्ली में प्रति एकड़ केवल तीन लोगों का औसत था। पुराने शहर के बिगड़ते हालात के बावजूद उसका फैलना जारी रहा। पुराने शहर के निवासियों के लिए रॉबर्ट क्लार्क ने 1888 में लाहौर गेट शुद्ध नगर की योजना के नाम से एक विस्तार योजना तैयार की। इसके पीछे सोच ये थी कि यहाँ के निवासियों को पुराने शहर से अलग एक तरह के चौराहा बाजार की तरफ ढकेला जाए। इस चौराहा पर चारों तरफ दुकानों की कल्पना की गई। इस पुनर्वास से सड़कों के लिए जाल वाली संरचना तय की गई। सभी सड़कों की चौड़ाई, आकार और स्वरूप एक जैसा होना था। मोहल्लों का निर्माण के लिए जमीन को एक जैसे टुकड़ों में बांट दिया गया। इस नए स्थान को क्लार्कगंज के नाम से जाना गया। यह कभी पूरा नहीं हो पाया। उसने पुराने शहर की भीड़ को आज़ाद कराने में मदद नहीं की। यहाँ तक कि 1912 में भी इन नए स्थान पर जल आपूर्ति और निकासी की व्यवस्था बहुत खराब थी। दिल्ली सुधार ट्रस्ट का गठन 1936 में किया गया। इस योजना के तहत संपन्न लोगों के लिए दरियागंज दक्षिण जैसे इलाके बनाए गए। यहाँ पार्कों के इर्द गिर्द रिहायशी मकान बने। मकानों के भीतर निजता की नई सोच के हिसाब से जगह बांटी गई। अब बहुत सारे परिवार या समूह साझा जगह पर नहीं रहते थे, बल्कि मकान के भीतर एक ही परिवार के विभिन्न सदस्यों के लिए अलग अलग जगह होने लगी।
अन्यत्र में दक्षिणी अफ्रीका में हर्बर्ट बेकर देख रहे हैं हम, हर्बर्ट बेकर। अगर आप चित्र 16 और 17 में देखेंगे तो पाएंगे इन दोनों इमारतों में भारी समानता है, लेकिन ये दोनों इमारतें बिल्कुल अलग हैं, अलग-अलग महाद्वीप की हैं। 1890 के दशक की शुरुआत में हर्बर्ट बेकर नाम से एक युवा अंग्रेज वास्तुकार नाम की तलाश में दक्षिण अफ्रीका पहुंचा। यहीं बेकर की मुलाकात केप टाउन के गवर्नर सेसिल रेड से हुई, जिसने बेकर के भीतर ब्रिटिश साम्राज्य के प्रति प्यार और प्राचीन रोमन और यूनानी वास्तुशिल्प के प्रति प्रशंसा का भाव पैदा कर दिया। चित्र 17 में दक्षिण अफ्रीका स्थित प्रिटोरिया शहर के यूनियन बिल्डिंग दिखाई दे रही है, जिसका रूपरेखा बेकर ने तैयार की थी। इसमें प्राचीन प्रतिष्ठित वास्तुशिल्प के तत्वों का इस्तेमाल किया गया, जिनका बेकर ने नई दिल्ली स्थित सचिवालय भवन की योजना में इस्तेमाल किया था। यूनियन बिल्डिंग में भी नई दिल्ली स्थित सचिवालय भवन जो चित्र 16 में एक पहाड़ी पर स्थित है। क्या आप ध्यान दिया कि सत्ता में बैठे लोगों के नीचे से ऊपर की ओर देखने की बजाय नीचे की तरफ देखना पसंद करते थे। यूनियन बिल्डिंग और सचिवालय भवन दोनों ही को शाही दफ्तरों के लिए बनाया गया था। अब हम इसकी प्रश्नोत्तर करते हैं। प्रश्न नंबर 1 है, सही गलत बताइए। पहला है, पश्चिमी विश्व में आधुनिक शहर औद्योगिकरण के साथ विकसित हुए। बिल्कुल सही है। सूरत और मछलीपट्टनम की का 19वीं सदी में विकास हुआ। गलत। 20वीं शताब्दी में भारत का ज़्यादातर आबादी शहरों में रहता था। गलत। अठारह सत्तावन के बाद जामा मस्जिद में 5 साल तक नमाज नहीं हुई। सही है। नई दिल्ली के मुकाबले पुरानी दिल्ली की साफ सफाई पर ज़्यादा पैसा खर्च किया गया। गलत। रिक्त स्थान की पूर्ति करें। पहला है, सफलतापूर्वक गुंबद का इस्तेमाल करने वाली पहली इमारत कौन सी थी? जामा मस्जिद उत्तर आएगा। अगला है, नई दिल्ली और शाहजहानाबाद की रूपरेखा तय करने वाले दो वास्तुकार कौन थे? एडवर्ड लुटियंस और हर्बर्ट बेकर। एडवर्ड लुटियंस और हर्बर्ट बेकर। अगला है, अंग्रेज भीड़ भरे स्थानों को क्या मानते थे? बीमारियों का स्रोत। अगला है, किसके नाम से 1888 में एक विस्तार योजना तैयार की गई? लाहौर गेट सुधार योजना के नाम से। प्रश्न नंबर 3 है, नई दिल्ली और शाहजहानाबाद की नगर योजना में 3 फर्क ढूंढें। शाहजहानाबाद की दीवारों से घिरा शहर था, जबकि नई दिल्ली ऐसा नहीं था। शाहजहानाबाद में भीड़भाड़ वाले मोहल्लों मोहल्ले, सकड़ी गलियां, लेकिन नई दिल्ली में साफ सुथरी गलियां और चौड़ी सड़कें और चौड़ी गलियां बनी हुई थी।
नई दिल्ली में जल आपूर्ति तथा गंदगी आदि से निपटारे के लिए अच्छी व्यवस्था की गई थी, जबकि शाहजहानाबाद में इस तरह की अच्छी व्यवस्था नहीं थी। प्रश्न चार है, मद्रास जैसे शहरों के गोरे इलाकों में कौन लोग रहते थे? मद्रास जैसे शहरों के सुसज्जित गोरे इलाकों में अंग्रेज रहा करते थे। प्रश्न पाँच है, आइए विचार करें में प्रश्न पाँच है, विश्वीकरण का क्या मतलब है? विश्वीकरण का अर्थ होता है जब देश के कुछ शहरों की तीव्र गति से वृद्धि होती है, ठीक उसी समय पहले से विकसित कुछ शहर पिछड़ जाते हैं। विशहरीकरण। प्रश्न छः है, अंग्रेजों ने दिल्ली में ही विशाल दरबार क्यों लगाया जबकि दिल्ली राजधानी नहीं थी? अंग्रेजों को दिल्ली के सांकेतिक महत्व अच्छी तरह पता था। अंग्रेज मुगल बादशाह को महत्व को कम करना चाहते थे। अंग्रेज कलकत्ता के स्थान पर दिल्ली भारत की राजधानी बनाना चाहते थे। प्रश्न सात है, पुराना दिल्ली शहर ब्रिटिश शासन के तहत किस तरह बदलता गया? पहला, लाल किले के आसपास का सारा इलाका साफ कर दिया गया, बाग, मैदान और मस्जिदें नष्ट कर दी गई। शहर का एक तिहाई हिस्सा ढा दिया गया। 1870 के दशक में रेलवे की स्थापना तथा शहर के विस्तार के लिए शाहजहानाबाद की पश्चिमी दीवारों को तोड़ दिया गया, नहरों को पाट कर समतल कर दिया गया। प्रश्न आठ है, विभाजन से दिल्ली के जीवन पर क्या असर पड़ा? दिल्ली शरणार्थियों का शहर बन गया। लाजपत नगर और तिलक नगर जैसी बस्तियां बसी। दिल्ली की जनसंख्या में तेजी से वृद्धि हुई, जनसंख्या में पाँच लाख की वृद्धि हो गई। दिल्ली के एक तिहाई मुसलमान पलायन कर गए, जिसमें से जिससे चौवालीस हजार मकान खाली हो गए। चौथा, पाकिस्तान जाने वाले ज़्यादातर मुसलमान कारीगर, छोटे व्यापारी और मजदूर थे, जबकि नए लोग भूस्वामी, वकील, शिक्षक, व्यापारी और छोटे दुकानदार थे। विभाजन ने उनकी ज़िंदगी और उनके व्यवसाय बदल दिए थे। प्रश्न नौ है, आइए करके देखें जो आप अपने अनुसार कर सकते हैं। अपने अपने शहर को देखकर, आपके आसपास को देखकर उसके इतिहास का पता लगाना है, अपने गांव कस्बों को व्यवसाय कैसे चल रहा है ये पता लगाना है। आशा करता हूँ आप ये चैप्टर और अध्याय आसानी के साथ समझ पाए होंगे और कर पाए होंगे। इसी प्रकार आगे भी करने के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।